हाय दोस्तों, मैं हूँ विक्रम और आप सबका स्वागत करता हूँ Smile family's में। दोस्तों, मछली पालने के 10 फायदे जो शायद ही कोई आपको बताएगा। दोस्तों, आजकल मछलियाँ तो सभी लोग पाल रहे हैं और पालना भी चाहिए, लेकिन क्या कभी आपने मछली पालने के फायदों के बारे में जानने की कोशिश की? तो चलिए आपको बताते हैं। दोस्तों, घर पर मछलियों का होना Vastu shastra के अनुसार बहुत ही शुभ माना जाता है, इसीलिए इस बात को जानना बहुत ही जरूरी है मछली को घर पर रखने से आपको क्या-क्या फायदे मिलते हैं। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, नंबर 1, सकारात्मक ऊर्जा का संचार। यदि आपके घर में या ऑफिस में मछली का Aquarium है तो आपके घर और ऑफिस में नकारात्मक ऊर्जा का संचार नहीं होता। मछलियाँ ऐसी ऊर्जा को आने से रोकती है, इसीलिए आपको घर में मछलियाँ जरूर रखनी चाहिए। नंबर 2, धन की कमी। अगर आपको लाख कोशिशों के बावजूद भी तरक्की नहीं मिल रही तो ऐसे समय में आपको मछलियाँ रखनी चाहिए। मछली को पालना मतलब तरक्की की निशानी। दोस्तों, नंबर 3, पति पत्नी के रिश्ते। Vastu shastra के अनुसार एक जोड़ा गोल्डफिश रखने से पति पत्नी के रिश्तों में आ रही दूरियाँ बहुत जल्द ठीक हो जाती है। नंबर 4, बुरी नजर। आपको शायद पता न हो, लेकिन मछलियाँ अच्छे शगुन का प्रतीक होती है। अगर आपके घर में मछलियाँ हैं तो बाहर से आने वाले लोगों की बुरी नजर से आप और आपका घर बचा रहता है, इसीलिए आपको घर में मछलियाँ जरूर रखनी चाहिए। दोस्तों, नंबर 5, मछलियाँ देती हैं संकेत। दोस्तों, आपने जो मछलियाँ घर में पाली हैं, अगर किसी कारण वो मछलियाँ मर जाती हैं तो उसका मतलब ये होता है कि आपके घर से कोई बहुत बड़ी दिक्कत खत्म हो गई है। आपको बता दें कि मछलियाँ आने वाली मुसीबतों को अपने ऊपर ले लेती हैं और आप बच जाते हैं, इसलिए मछलियाँ जरूर पालें। दोस्तों, नंबर 6, सुबह के वक्त फायदा। जब भी आप सुबह के वक्त उठें तो मछलियों के दर्शन अवश्य करें। ऐसा करने से व्यक्ति के ऊपर सकारात्मक असर पड़ता है और सारे काम शुभ होते हैं। नंबर 7, देवी लक्ष्मी का वास। जिस घर में मछली पाली जाती है उस घर में देवी लक्ष्मी का वास सदैव बना रहता है, क्योंकि मछली का अवतार विष्णु का है। माता लक्ष्मी ऐसे घरों से बहुत प्रसन्न रहती है जहाँ मछली पाली जाती है।
दोस्तों, नंबर एट, मछली पालने वाला व्यक्ति कभी गरीब नहीं होता। घर में Aquarium रखने से मछलियों के साथ जल तत्व भी चलता है, जिससे सकारात्मक ऊर्जा में बढ़ोतरी होती है। इससे घर में सुख समृद्धि भी बढ़ती है। नंबर नाइन, इसमें है सारे तत्व। Aquarium में पानी के रूप में जल तत्व, कंकड़ मिट्टी के रूप में थल तत्व और लाइट के रूप में अग्नि तत्व और वायु के रूप में वायु तत्व मौजूद है। इसलिए दोस्तों, आपको Aquarium ज़रूर रखना चाहिए। दोस्तों, नंबर टेन, तनाव आदि को दूर करना। घर में यदि किसी को मानसिक तनाव हो तो आप Aquarium के पास आकर कुछ देर बैठ जाएँ, फिर मछली को देखना शुरू कर दें। आपका तनाव बहुत जल्द खत्म हो जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं Aquarium को रखने की सही दिशा। दोस्तों, घर के दक्षिण पूर्व भाग को सबसे शुभ माना जाता है। ये धन और समृद्धि का संचार कर घर में संपन्नता को बढ़ाता है। इसीलिए Fish tank को इस दिशा में रखना बहुत ही लाभकारी होता है। और वहीं वास्तु और फेंगशुई की माने तो घर के उत्तर और पूर्व दिशा में रखने से खुशहाली एवं करियर में ग्रोथ का प्रतिनिधि माना जाता है। इसीलिए इन दोनों दिशाओं में भी Fish tank को रख सकते हैं। कितनी होनी चाहिए मछलियाँ? दोस्तों, फेंगशुई के अनुसार नौ अंक को खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। इसीलिए Fish tank में नौ मछलियों को रखना चाहिए, जिसमें आठ सुनहरी या गोल्ड Fish और एक काली मछली रखना अच्छा और लाभकारी होता है। अगर आप कभी भी मछली पालें तो एक या तीन भूलकर भी ना पालें। तो दोस्तों, अभी तक के लिए इतना ही। धन्यवाद।